इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Revocon Tablet का इस्तेमाल हंटिंगटन रोग का इलाज करने के लिए किया जाता है, जिसमें समय के साथ मस्तिष्क में तंत्रिका कोशिकाएं टूट जाती हैं। इस प्रकार व्यक्ति की शारीरिक और मानसिक क्षमता कम हो जाती है। यह शरीर के बेकाबू और झटके वाले मूवमेंट से राहत पाने में भी मदद करता है। Revocon Tablet को भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जाना चाहिए। हालांकि इसे हर दिन एक तय समय पर लेने की सलाह दी जाती है, क्योंकि इससे शरीर में दवा के समान लेवल को बनाए रखने में मदद मिलती है। इसे अपने डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि के अनुसार लें और अगर आप कोई खुराक लेना भूल जाते हैं तो जैसे ही याद आए तुरंत लें। डॉक्टर से बात किए बिना इस दवा का सेवन अचानक बंद नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से आपके लक्षण और अधिक खराब हो सकते हैं। हालांकि यदि आप न्यूरोलेप्टिक मैलिग्नेंट सिंड्रोम का अनुभव करते हैं, जो बुखार, मांसपेशियों में अकड़न और बेहोशी या दौरे के लक्षण पैदा करता है, तो इस दवा को तुरंत बंद कर दें। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में शामिल हैं मिचली आना, अनिद्रा, नींद में कठिनाई, चिंता, थकान, अकाथिजिया, बेचैनी और स्थिर रहने में अक्षमता और डिप्रेशन। इससे चक्कर आने और नींद आने की समस्या भी होती है, इसलिए जब तक आप यह न जान लें कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक ड्राइव न करें या कुछ भी ऐसा न करें जिसमें दिमाग को एकाग्र रखने की आवश्यकता हो। इस दवा का सेवन करते समय अगर आपके मूड या व्यवहार में कोई असामान्य बदलाव होता है, आप में नए या बिगड़ते जा रहे अवसाद या आत्मघाती विचार के लक्षण दिखें तो अपने डॉक्टर को बताएं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।